नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विशेख कुमार वाब देख रहे हैं इन्टाइम इंवेस्ट निवेश आपका भरोसा हमारा तो चलिए आज बात करते हैं क्या इंवेस्टमेंट सही है क्या हमने जो इंवेस्टमेंट किया है वो हमें एक सही इंवेस्टमेंट बनाता है क्या हमें अपने इंवेस्टमेंट का सही परपस पता था या जो इंवेस्टमेंट के थू हमें मनी मिलेगी उसका यूज क्या है क्या जो हमने इंवेस्टमेंट किया था हमें वो सक्सेस बना और आखरी में मैं आपको एक और सवाल का जवाब दूँगा जो बहुत सारे इंवेस्टर मुझसे पूछते हैं कि वाट इस बेस्ट इंवेस्टमेंट तो आखरी तक जुड़े रहे हैं मैं आपसे क्वेशन पूछता हूं वाई फाइनिसल प्लानिंग इस इंपॉर्टेंट किसी इंवेस्टमेंट से पहले गोल को सेट करना इंपॉर्टेंट क्यों हैं फोकस इंवेस्टमेंट होना क्यों जरूरी है जिस तरह से life is one type of opportunity जिसे हमें अच्छे से use करना चाहिए उस opportunity को cash करना चाहिए जिस तरह से God ने हमें तीन चीज़े दी हुई है body, brain और time उसी तरह से human ने हमें क्या दिया है money, money एक resource है इसी तरह से financial planning not only for financial planning it is life planning जिस तरह से nature में 5 elements होते है air, water, fire, earth और sky उसी तरह finance में भी 5 elements होते है income, liability, assets, expenses और cash fee financial planning क्यों important है किसी भी investment से पहले उसका reason है कि market में बहुत सारे experts है हर segment में, हर field में अलग-अलग experts आपको मिलते हैं जैसे insurance agent, insurance में आपको suggest करते हैं expert मिलते हैं उसमें mutual fund expert, mutual fund में equity expert, equity में community expert, community में currency expert, currency में इसी तरह से banking experts, banking instrument जैसे loan हुआ, FD हुआ इसमें आपको suggest करते हैं बट वो आपको एक correct picture प्रवाइड नहीं कर पाते हैं और आपको सही goal planning में help नहीं कर पाते हैं इसलिए हमें investment से पहले एक financial planner की जरूरत होती है जो proper way पे हमारी financial planning कर सके हमारे goal को set कर सके जो हमें guide कर सके कि हमें कहां पे investment करना है किस instrument में कितना investment करना है वो हमें सही तरीके से guide कर सके क्या हमारे goals होते है life के जैसे एक married couple के newborn baby होता है तो उसकी education planning उसकी marriage planning करते हैं तो marriage और education planning हम क्या करते हैं investment करते हैं कि हमें investment कर दिया हो भी planning लेकिन ऐसे नहीं होता उसके लिए हमें proper पता होना चाहिए कि हमें कितना पैसा चाहिए उसकी education के लिए कितना पैसा चाहिए उसकी marriage में inflation rate आज से क्या है और आने ले time पे क्या बढ़ेगी आज एक लाग रुपे की value है वो आने ले time पे लाग रुपे की value क्या रह जाएगी तो ये सब सोच के हमें child की planning करनी चाहिए वोल क्या है कितना पैसा चाहिए और उस पैसे की value उस टाइम पे क्या होगी इसी के साथ साथ हम house planning भी करते है वेकेशन प्लान भी करते है अदर्स planning भी करते हैं तो वह हमें plan करके investment करना चाहिए जो हमारे गोल को fulfill करे एक financial planning में complete three things होती है लिक्विड्टी सेफ्टी और इल्ड यह तीनों important factor है जो देखके समझ के आपको फाइनेंसल प्लानिंग गोल सेट करना चाहिए उसी के हिसाब से आपने जो new time investment रखना है मैं एक example देना चाहते है मार्केट में आपको बहुत सारे financial expert मिलते हैं जो आपको financial suggestion देते हैं इंशॉरेंस expert आपको insurance के बारे में guide करता है mutual fund expert आपको mutual fund में some of equity some of FD and some of banking instruments पर यह आपको complete solution नहीं दे पाते financial planning के लिए क्योंकि यह अपने field के expert है तो इसी तरह से हमें financial planning करनी बहुत जरूरी है investment से पहले जिस तरह से मैं आपको एक example देता हूं हम apple खाते हैं अगर हम पूरे दिन केवल apple खाएं या हफते भर apple खाएं और कुछ भी ना खाएं तो क्या हमारे सरीर को nutrition की requirement है वो apple fulfill कर पाएगा नहीं कर पाएगा हमें complete food चाहिए जिसमें mineral vitamins fiber calcium etc सब चीजें हो complete food हो इसी तरह से financial planning उतनी ही जरूरी है investment के लिए जितना हमारे food में complete food होने की तो आपने मुझसे question पूछा था कि what is the best investment as per my way mixed investment is the best investment not a standard mixed investment only for mixed investment is the best investment तो I hope आप लोगों को वीडियो सही लगा होगा और मैं चाहता हूँ अगर आपके वीडियो सही लगा है तो इसे subscribe करिए और bell icon को प्रेस करना मत भूलिए जिससे आगे आने अले टाइम पे और भी notification में आप आपको मिलती रहें नमस्कार जैहिए आपके कर अपके झाल झाल